Bullet Trains को लेकर दो बहुत ही बड़े और बड़े ही शानदार अपडेट सामने आ रहे हैं। नंबर वन, रेलवेज के द्वारा हमारी जो इंटेग्रल कोच फैक्ट्री है चेन्नई की, उसको ये बड़ा टास्क दिया गया है कि दो ऐसी ट्रेन्स को बनाइए जो कि 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पे चल सकेंगी। ये वाली खबर आप लोग देख सकते हैं, ये आज ही सुबह सुबह सामने आई है। एंड नंबर टू, इन्हीं Bullet Trains की टेस्टिंग करने के लिए जो हमारा टेस्टिंग ट्रैक है उस पे बहुत तेजी से काम चल रहा है। ये अपडेट आज से दो हफ्ते पहले सामने आया था और ये वाला जो टेस्टिंग ट्रैक है इसको Rajasthan में बनाया जा रहा है, जहां पर कि उन्हीं Bullet Trains को हम लोग चला करके टेस्ट करने वाले हैं। नाउ ये सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन दोस्तों इसमें दो बड़े चैलेंजेस हैं जो कि हमें फेस करने होंगे। नंबर वन चैलेंज क्या होने वाला है कि अभी तक भारत में जो सबसे ज़्यादा टॉप स्पीड पे चलने वाली train, that is the Vande Bharat train, उसकी जो मैक्सिमम स्पीड है ये 220 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है और इसमें भी जो इसकी औसतन स्पीड निकल कर आती है ये अप्रॉक्सीमेटली 180 kmph की ही निकल कर आती है। लेकिन रेलवेज ने कोच फैक्ट्री को कहा है कि हमें 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली ट्रेन्स चाहिए। एंड नंबर टू, जो यहाँ पर ट्रेन्स जिनको बनाया जा रहा है, इनको बनाए जाने का जो टास्क दिया गया है ये दोस्तों स्टैंडर्ड गेज पे इनको बनाए जाने का टास्क दिया गया है। ये भी अपने आप में बड़ा ही मुश्किल चैलेंज होने वाला है, because अभी तक जितनी भी ट्रेन्स भारत में बनाई गई हैं, स्पेसिफिकली High Speed Trains, वो मेनली ब्रॉड गेज के ऊपर ही इनको तैयार किया गया है। बात करेंगे इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में, क्या हमें यहाँ पर देखने को मिला है, क्या वो टास्क है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के द्वारा कोच फैक्ट्री को दिया गया है, एंड क्या-क्या चैलेंजेस इस टास्क में इनको फेस करने पड़ेंगे, उसको भी हम लोग समझने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, कल सुबह साढ़े नौ बजे आपको इस टेस्ट में एनरोल करना बिल्कुल नहीं भूलना। ये totally free of cost test है और इस टेस्ट में अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं तो Unacademy की तरफ से आपको Scholarships और कई सारे इनाम जीतने का मौका भी यहाँ पर मिल सकता है। All right, so basically ministry of railways के द्वारा हमारी जो चेन्नई की कोच फैक्ट्री है, जो कि आपको मालूम होगा पूरे भारत में तीन कोच फैक्ट्रीज हैं, एक चेन्नई में, एक रायबरेली में एंड एक कपूरथला में। एंड चेन्नई की जो कोच फैक्ट्री है वो हमारे आईसीएफ का हेडक्वार्टर भी है। उसको ये वाला टास्क दिया गया है that you have to manufacture two trains which can run at 250 kilometre per hour. ये आप देख सकते हैं लेटर जो है 4 जून को ये लेटर सामने आया था। रेलवे बोर्ड ने ये वाला टास्क है आईसीएफ को दिया है as part of their production programme for 2024-2025। Further अगर हम इस प्रोजेक्ट की डिटेल्स की बात करते हैं तो इन्होंने कहा है कि ट्रेन्स जो हैं इनको स्टील बॉडी के आधार पे बनाया जाएगा। मैक्सिमम स्पीड 250 kmph की होगी, रनिंग स्पीड अप्रॉक्सीमेटली।
220 kmph की होने वाली है एंड ये आठ कोच ट्रेन्स होने वाली हैं, यानी कि एक ट्रेन में जो डब्बे लगेंगे, जो कंपार्टमेंट्स लगेंगे, वो यहाँ पे आठ कोचेज हमें देखने को मिलने वाले हैं। फर्दर ये भी कहा गया है कि इसको स्टैंडर्ड गेज पे, नॉट ऑन ब्रॉड गेज बल्कि स्टैंडर्ड गेज पे इन ट्रेन्स को बिल्ड किया जाएगा। नाउ यहीं पर इसको लेकर दो बड़े चैलेंजेस सामने आते हैं। नंबर वन चैलेंज मैंने आपको बताया जो कि यही है कि इंडिया में फ़िलहाल ऐसी कोई भी ट्रेन नहीं है जो कि इतनी तेज़ चलती हो, बल्कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे आईसीएफ के जो पहले जनरल मैनेजर रह चुके हैं मिस्टर सुधांशु मनी, इन्होंने स्टेटमेंट दिया कि आज की घड़ी में जो वंदे भारत ट्रेन चलती है भारत में, उसकी जो मैक्सिमम स्पीड है जिस पे वो एक्चुअल में चलती है वो 180 kmph की है एंड इन्होंने यहाँ पर मांग करी है 250 kmph पे चलने वाली स्टैंडर्ड गेज की ट्रेन। इन्होंने कहा कि अगर ये टास्क मार्च 2025 के पहले पहले पूरा हो जाता है तो ये एक बहुत ही बड़ा टास्क होगा, बिकॉज इसको करना नियरली इम्पॉसिबल है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखाया कि इवन दो वंदे भारत की जो हमारी ट्रेन्स हैं बहुत तेज़ चलती हैं और जब से हमने इनको शुरू किया है तब से इनकी रफ्तार धीरे धीरे बढ़ते ही गई है, लेकिन अभी भी जो इसकी हमें एवरेज स्पीड देखने को मिलती है वो दोस्तों 180 किलोमीटर प्रति घंटे की ही देखने को मिलती है। और यहाँ पर एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है कि 250 kmph की स्पीड को टच करेगी एंड औसतन 220 kmph की स्पीड पे जो bullet train है वो चलनी चाहिए। सेकंड बड़ा चैलेंज जो कि यहाँ पर कहा गया है वो है कि इन ट्रेन्स को बनाया जाएगा स्टैंडर्ड गेज के ऊपर। नाउ इसको लेकर कामकाज भी शुरू हो चुका है। मैंने आपको शुरुआत में ही दिखाया कि Rajasthan का एक शहर है जिसका नाम है नावा। नाउ ये वाला जो शहर है वहां पर जाकर के हमारी रेलवेज के द्वारा एक ट्रैक को तैयार किया जा रहा है और ये वाला जो ट्रैक है ये इंडिया का पहला high speed railway testing track है जिसको Rajasthan के शहर में तैयार किया जा रहा है एंड इसके ऊपर भी 60% काम यहाँ पे पूरा हो चुका है। इसी ट्रैक के ऊपर वंस जब हमारी ये वाली ट्रेन्स तैयार हो जाएंगी तो इसी ट्रैक के ऊपर बेसिकली इन ट्रेन्स की टेस्टिंग करी जाएगी। ये भी अपने आप में बहुत चैलेंजिंग टास्क माना जाता है बिकॉज हाई स्पीड ट्रेन्स की टेस्टिंग करने के लिए उनको डिफरेंट डिफरेंट लूप्स में और एक्सट्रीम कंडीशंस में चलाया जाता है, वो भी मल्टीपल टाइम्स, और इसके लिए बहुत सारे लूप्स को इंडिया को बनाना होगा जो कि अभी तक इंडिया ने अपने इतिहास में कभी भी इस तरह के लूप्स को तैयार नहीं किया है। So this also is going to be a very very big challenge for the country. तीसरा चैलेंज जो कि है वो स्टैंडर्ड गेज का है। आमतौर पे आपको मालूम होगा इंडिया में जो मेजॉरिटी ट्रेन्स चलती हैं वो दोस्तों ब्रॉड गेज की ट्रेन्स चलती हैं, लेकिन यहाँ पर स्टैंडर्ड गेज की ट्रेन्स को चलाने की बात करी गई है और ये इसलिए किया जा रहा है सो दैट हम लोग इन ट्रेन्स को एक्सपोर्ट कर सकें, बिकॉज अधिकतर जो देश हैं दुनिया भर में वो ब्रॉड गेज को नहीं बल्कि वो स्टैंडर्ड गेज की जो ट्रैक्स होते हैं उनके आधार पर ही ट्रेन्स को यहाँ पर तैयार किया जाता है। लेकिन चैलेंजेस अपार्ट, अगर ये यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाता है तो this is going to be a huge huge milestone for India. यहाँ पे आप देख सकते हैं अश्विनी वैष्णव, जो कि फिलहाल रेलवेज के केयर टेकर मिनिस्टर हैं। आपको मालूम होगा जो करंट हमारा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उन्होंने इस्तीफा दिया है और जब नई सरकार बनेगी तो फिर से मंत्री यहाँ पे चुने जाएंगे। लेकिन अभी जो caretaker minister mister Ashwini Vaishnaw हैं उन्होंने कहा है कि हमारी पूरी कोशिश चल रही है कि हम लोग हाई स्पीड रेल टेक्नोलॉजी को जल्द से जल्द इंडिजनाइज कर सकें और इसीलिए हम लोग ये सारे के सारे मुश्किल और चैलेंजिंग कदम आज अपने ऊपर ले रहे हैं। ना इसके फ़ायदे क्या होंगे? नंबर वन, सबसे पहले तो अगर हम लोग वाकई में 220 या फिर 250 kmph वाली ट्रेन्स को यहाँ पे चलाने लग जाते हैं तो दोस्तों हम लोग एक तरह से ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को मैच करने लग जाएंगे। जापान की जो शिनकानसेन bullet train जिसे हम कहते हैं, जिसकी आप यहाँ पे तस्वीर भी देख रहे हैं, ये भी अगर आप देखेंगे इवन दो इसकी जो टॉप स्पीड है वो 320 kmph की है, लेकिन ये भी आम तौर पे 250 kmph की ही रफ्तार के आसपास चलती है। नंबर टू, ऑब्वियसली अगर हम लोग यहाँ पर खुद ही इन ट्रेन्स को बनाने लग जाते हैं तो हमारा जो डिपेंडेंस है वो जापानीज टेक्नोलॉजी जिनसे हमारी बातचीत चल रही है वो कम हो सकती है, which is a very very big advantage कि हमें ऐसी एडवांस टेक्निक्स के लिए किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होना ही नहीं पड़ेगा। एंड नंबर थ्री, अगर हम लोग वाकई में इस स्टैंडर्ड गेज में bullet trains को मैन्युफैक्चर करने लग जाते हैं तो दोस्तों सबसे बेस्ट पार्ट ये होने वाला है कि हम अपनी रेलवेज को भी एक्सपोर्ट करने लग जाएंगे। आपको मालूम होगा वंदे भारत का एक्सपोर्ट को लेकर बातचीत चल रही है, बहुत सारी लैटिन अमेरिकन कंट्रीज के साथ बातचीत चल रही है। ये कुछ वो देश हैं जहां पर ऑलरेडी स्टैंड जो ब्रॉड गेज है वो यूज़ होता है, तो वहां पर तो हम लोग एज it is उनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर हमारी ब्रॉड गेज की जगह स्टैंडर्ड गेज में तैयार करने लग जाते हैं तो और भी देशों की मार्केट हमारी वंदे भारत और हमारी bullet train के लिए ओपन अप हो सकती है। देखते हैं क्या होता है, आप लोग इस चीज़ को लेकर क्या सोचते हैं हमें ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, 2023 के एग्जामिनेशन में Unacademy के लर्नर्स ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया है। टॉप 10 में 4 लर्नर्स, पूरी लिस्ट में 315 से भी अधिक लर्नर्स ऐसे थे जो कि Unacademy के साथ ही जुड़ करके अपनी तैयारी कर रहे थे। आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ शुरू कर सकते हैं। हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के Karol Bagh, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं और इन सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए जीएस कोर्सेज को लेकर आए हैं फॉर 2025 एंड 2026 एंड साथ में हम लोग इन कोर्सेज के आपको CSAT, essay writing, current affairs coverage, साथ में टेस्ट सीरीज और educator interaction, one is to one mentorship, सभी चीज़ें भी अवेलेबल करवाते हैं। कोई भी डाउट है सेंटर को विजिट कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं, आपको एक डेडिकेटेड काउंसलर भी एलोकेट किया जाएगा जो कि आपकी डाउट्स को सॉल्व करवाएगा। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.